टाक्स जुड़ी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तैयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान नमस्कार, commodities market की budget 2022 को लेकर क्या उम्मीदे हैं, क्या expectations हैं इस बारे में चर्चा करेंगे, तो शरुवात बुलियन इंडस्ट्री से करते हैं जो physical side of the industry है, उसकी ये उमीद है कि जो current rate of custom duty है जो 7.5% के आसपास है, जिसे हमने देखा था कि 2013 में बढ़ाया गया था उसे घटा कर फिलहाल 4% कर दिया जाए, इससे दो फायदे हो सकते हैं कि एक जो currently हमने देखा है कि पिछले कुछ महिनों में high rate के वज़े से gold की जो मांग है, उसमें जो कमी आई है, उसको बढ़ावा मिल सके secondly, जो smuggling activity encourage होती है, इस वज़े से उसे कम किया जा सके या उसे काफी हद तक negate किया जा सके, तो इस वज़े से जो domestic bullion industry है खास करके जो physical market है, वो ये आशाएं रख रहा है कि ये चीज़ इस budget में हो सकती है secondly, जो निवेशक हैं, उनको encourage करने के लिए long term capital gains tax जो है, जो तीन साल बाद लागो होता है जब आप gold hold रखते हैं और तीन साल के बाद जब आप बेशते हैं तो LTCG apply होता है उसकी जो दर है वो 20% है, उसे अगर घटा सकें तो जो निवेश मांग है gold के लिए, एक alternate asset के तरह, वो उबर के आएगी तो ये एक बड़ी मांग जो है bullion industry के तरफ से है secondly, जो broking side है, या मैं कहूंगा कि जो derivatives market है वहाँ पर एक बड़ी मांग ये है कि जो CTD लगाया जाता है, यानि commodity transaction tax जो हमने देखा है कि again, 7 या 8 साल पहले से लगू था युकि अगर हम 2013 की बात करें, तो उस टाइम पर जो CTD था वो negligible था या जो transaction cost थे काफी कम थे, लेकिन फिलहाल जो है काफी reasonable है तो उस वज़े से जो एक पड़ावा मिलना चाहिए, या एक boost मिलना चाहिए commodity derivative side को, वो फिलहाल नहीं मिल पाता, ऐसा industry का मानना है तो अगर हम volume भी देखें, तो 2012 या 2013 में करीबन 80 से 90 अजार करोड के overall average daily turnover हुआ करता था, जो आज 30,000 करोड के भी नीचे है तो बढ़ने के बजाए हमने देखा है कि जब से CTD लागू हुआ है जो arbitrargers थे या जो समझ लिजे, jobbers थे, वो कहीं न कहीं गायब हो गए है क्योंकि उन्हें वो incentive नहीं मिलता इसके पीछे एक सोच यह है कि over speculation हो रही थी लेकिन industry का कहना यह है कि speculators जरूरी है अगर hedgers का risk आपको लेना है तो वो कौन उठा सकता है वो speculators उठा सकते हैं तो speculation पर से कोई गलत चीज नहीं है speculators जो हैं वो hedgers का risk उठाते हैं तो अगर market को ज्यादा deep बनाना है ज्यादा liquid बनाना है तो यह जो transaction tax है इसे वापस लिया जाए या काफी हद तक minimize किया जाए यह एक मांग उबर के आ रही है तो इस पे क्या फैसला होगा वो देखना आवश्यक है तीसरी चीज यह भी है कि जो commodities हमने देखा है कि काफी हद तक 2021 में काफी सारी agri commodities चाहे वो rice हो या फिस soybean हो या edible complex के काफी सारे commodities हैं CPO हुआ, refinance oil हुआ, वहाँ पर हमने ban लगते हुए देखे तो इससे FIIs या FPI जिनको allow किया गया है commodities market में participate करने के लिए वो discourage होते हैं because एक uncertainty रहती है कि कब कोई commodity ban हो जाए उसका भरुसा नहीं है तो यह जो है इस चीज़ को address करना जरूरी है अगर हम commodities market derivatives और physical market दोनों का development अगर चाहते हैं तो इस चीज़ को address करना काफी आवश्चक है ऐसा industry का मानना है तो इसको लेकर हो सकता है कि कुछ चर्चा हो सके तो बहतर रहेगा industry के लिए Secondly, अगर हम agri commodities की बात करें तो food और fertilizer को लेकर subsidies की मांग तो definitely रहती है और government उसे पूरा भी करती है तो इस साल लगभग 3 लाग करोड की subsidies मिलने की उम्मीद industry रख रही है जो लगभग 32-35 लाग करोड के बीच का budget है उसका लगभग 9-10 प्रतिशद हो सकता है इसमें कहीं न कहीं fertilizer को लेकर around 7 लाग करोड और बाकी का food subsidies के लिए हो सकता है खास करके covid related जो problems हैं और जिस वज़े से पिछले साल और उसके पहले भी 2020 में काफी हद तक free distribution हुआ था एक certain segment of society को तो वो जारी रहेगा यानि food subsidies जारी रहेगी साथी fertilizer subsidies जारी रहेगी ऐसा इंडस्री का मानना है तो जैसे मैंने बताया कि 3 लाग करोड के आसपास का allocation हो सकता है ऐसा इंडस्री का मानना है पिछले साल इसी चीज़ के लिए लगभग 4 लाग 80,000 करोड खर्च किये गए थे ऐसा एक अनुमान है तो इसको लेकर भी एक positive optimism बना हुआ है इंडस्री में वहीं पर एक चीज़ जो government ध्यान दे सकती है commodities market को लेकर चाहे वो derivatives market हो या फिर physical side भी हो वो है दोनों के integration को लेकर यानि कि अगर farmers को encourage किया जाए derivatives platform पे अपना जो exposure है उसको hedge करने के लिए उसके लिए उनको adequate funding अगर provide की जा सके तो हो सकता है कि वो जो margin amount जो लगता है mark to market pay करने के लिए derivative side में वहाँ पर अगर उनको adequate funding का कोई सहुलियत दी जा सके तो हो सकता है कि वो अच्छे से participate कर भाएं जिस वज़े से एक integration हम कहा सकते हैं देखा जा सके साथी साथ ये भी एक उम्मीद है कि जो farms है उसके नजदी की अगर warehousing को बढ़ावा दिया जा सके और warehousing development and regulatory authority है उसको अगर revive किया जा सके ताकि जो perishable commodities है खास करके जिनकी shelf life कम होती है उनको storage में रखा जा सके और फिर farmer अपने सवलियत से उनको बेच पाए और अपने मर्जी से बेच पाए तो उससे जो farm sector है और जो agri industry है इंडिया में उससे काफी हद तक बड़ा boost मिल पाएगा तो ये एक जरूरी infrastructure development related एक उम्मीद है जो इंडिया को है और अगर इंडिया को 5 trillion dollar की economy बनना है उसमें से काफी major part agriculture का भी होगा तो agriculture पे अगर आज ही ध्यान दिया जाए और खास करके जो मैंने पहले भी cover किया कि जो farm sector है या जो physical side है चाहे वो farm हो या फिर even जो physical bullion industry है उसका integration जिसे हम कहते हैं कि जो तालमिल है वो अगर derivative side के साथ जादा बढ़ाया जाए तो ये दोनों industries जो है जो separate हैं फिलाल functioning है काफी हद तक अगर उनको मिलाया जाए तो हम लोग जो है अपने goal के तरफ बढ़ सकते हैं जहां farm sector की income भी बढ़ सकती है क्योंकि उनका जो risk होगा वो काफी हद तक कम हो सकता है price गिरने के वज़े से जो risk होता है अगर वो hedge कर सकें exchange के platform पर तो काफी हद तक उनकी income एक तरह से बढ़ सकती है या एक fixed जो hedge income है वो उने मिलने की उमीद हो सकती है तो ये चीज़ें जो है इसी budget में नहीं बलकि अगर आप एक लंबा नजरिया रखना चाते हैं अगले 2 या 3 या 4 साल के लिए या अगले 10 सालों के लिए तो आज से ही अगर इन चीज़ों पर ध्यान दिया जाए तो काफी हद तक commodities side के लिए जो globally काफी बड़ा market है बड़ इंडिया में अभी फिलहाल डेवलप नहीं हुआ है उसके लिए काफी हद तक अच्छा रहेगा तो just to summarize gold पे custom duty कम करना long term capital gains को rationalize करना commodity transaction tax को अगर वापस लिया जा सके तो बहतर है लेकिन अगर नहीं तो काफी हद तक उसे rationalize करना साथी साथ agri site पे wareousing development, infrastructure development और साथी जो farmers है उनको अगर hedging करने के लिए platform दिया जाए उसके लिए funding की सहलियत दी जा सके तो ये जो एक कदम है ये हो सकता है कि commodity space को काफी हद तक एक बहतर विकल्प बना पाएंगे जिस तरह से equity market इंडिया में develop हुआ है उसी तरह से हम देख पाएंगे कि commodity side भी काफी हद तक अगले कुछ सालों में develop हो सकता है तो ये था एक visualization की budget से क्या उमीदे हो सकती है धन्यवा आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक Big Bliss हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान